तो इन लड़कियों के साथ इतना दुराचार हुआ है, तो हम तो ये सरकार से प्रार्थना करते भी इतना जुर्म तो हमने कभी किसी सरकार में देखा ही नहीं। ताता दूसरी जगह बताते थे हमारा छोरी आज न्यू जीत के आई है, हमारा छोरी आज न्यू जीत के आई है, और सरकार ने ऐसे ही नुमाइंदे बैठा दिए हैं जो मानव रूपी मतलब दानव बैठा दिए।
नमस्कार, राम राम। इस टाइम आप तमाम दर्शक Haryana Tak देखने लाग रहे हो और इस वक्त मैं यहाँ जंतर मंतर पर बैठी हूँ और मेरे साथ जो हैं आप मानोगे कि कई गामा के जो खाप प्रतिनिधि हैं या खाप से जुड़े व्यक्ति हैं वे इस वक्त मारी के लाड़ मौजूद हैं। आपका नाम क्या है ताऊ?
सूरजभान सांगवान।
अच्छा, तो ये कितने गाम राम की खाप आ रही है?
ये जो है सात खापे आ रही है दादरी डिस्ट्रिक्ट की पूरी, फोगाट, सांगवान, शोरान, बारह हेली, पचगामा और सतगामा, ये छः सात खाप जो पड़ती है दादरी डिस्ट्रिक्ट में सभी आई हुई है।
अच्छा, जुकर इस खबर का आप जैसे गांव देहात के जो बड़े बुजुर्ग हैं उन बेरा लग गया तो उनका पहली प्रतिक्रिया क्या थी?
पहली प्रतिक्रिया तो यही है भाई, जो ये इस तरह के लोग बैठा रखे हैं सरकार ने, जो अध्यक्ष बना के बैठा दिए, क्रिमिनल टाइप आदमी है ये लोग, इनका देखा गया अब इतिहास तो अब सामने आता है ना, जो आदमी कोई कुछ करता है तभी तो उसके बारे में पता चलता है ना। तो इनका पता चला कि ये तो बहुत बाहुबली आदमी है, हेलीकॉप्टर में चलता है, इसके पास तो बड़े घोड़े गाड़े, बड़ा वो माल मालदार आदमी है, छः सात बार एमपी बन चुका है, तो ये बड़ा भारी वो है। तो ये यहाँ पे इसने ये बच्चियों का शोषण करने का प्रोग्राम किया है, क्योंकि जो ये होते हैं ना अध्यक्ष होते हैं, कोच होते हैं, ये सभी एक ऐसी कड़ी है कि वो खिलाड़ी को बैक भी कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, इनका ऐसा काम है। तो उसके एवज में ये नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं ये लोग, तो ये एक बहुत बड़ी विडम्बना है।
और जैसे गांव देहात में कुश्ती कल्चर है अपना, आ, जब इस तरह की खबरें सामने आती रही या इस तरह के जब आरोप लगते रहे या ऐसी घटनाएं होती रही तो हम माने कि वो कल्चर भी बहुत सिमटता रहेगा अपने गांव देहात का।
नहीं, आप देखिए पीछे, आप पीछे कहीं भी आपने लड़की जो है कहीं भी आपने कुश्ती नहीं करती हुई देखी होगी और ना कोई बॉक्सिंग करते हुए देखा होगा आपने। लड़कियों को सीमित ही रखते थे अपने। तो अब ये दस पाँच सात साल से जो है लड़कियां आगे लाई गई हैं, बढ़ी हैं और मेडल भी लाई हैं, नाम भी रोशन किया है। और जो इस तरह के भ्रष्टाचारी लोग हैं, जो इस तरह भ्रष्टाचार कर रहे हैं, जो ऐसे टॉर्चर कर रहे हैं, तो ये मैं कहीं ना कहीं समझता हूँ ये एक सेटबैक लगेगा इस मामले को, खासकर लड़कियों के लिए बड़ा सेटबैक लगेगा। ये बड़ी विडम्बना की बात है कि भाई ये तो हमारे लिए, देश के लिए वह डूब मरने वाली बात है।
ताऊ जी, आप कहाँ से आए हैं?
मैं सांगवान खाप से हूँ, चरखी दादरी से आए हम और हमारे ज़िले से छः सात खापें आई हुई हैं और बारह सौ तेरह सौ आदमी हमारे यहाँ जंतर मंतर पर आए हैं। लगभग सौ व्हीकल लेकर अपनी गाड़ियाँ लेके या एक दूसरे के साथ आ बैठ के आए हैं।
किसान आंदोलन से पहले दिल्ली या फिर जंतर मंतर, ये बॉर्डर, ये आपके लिए इतने परिचित नहीं थे
ना। पहले कहाँ जानते थे हम, किसान आंदोलन में देखा है, जंतर मंतर तो सुना सुना है हमने, कब देखा था। अब हमारी बच्चियों के साथ ये यौन शोषण का मामला और ये ऐसी बातें चली तो इससे अभिभावक होने के नाते हमें दुख होया, काफ़ी महसूस किया और फिर हम आए हैं और ये सोच के आए हैं भाई इससे आगे अत्याचार और कोई नहीं हो सकता। यौन शोषण तो सबसे बुरी बात है। तो हम हमारे बच्चे तो सीमित रह जाएंगे और सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा लगा रही है इसके ऊपर पूर्ण विराम लग जाएगा, क्योंकि बेटियां क्यों आएंगी, गेम तो ख़त्म हो जाएंगे। हैं, लड़कियां तो बल्कि डरती तो एजुकेशन वाली बात बेशक देख लो, गेम तो एकदम से ये सरकार ही ख़त्म करवा रही है, नहीं तो ये फेडरेशन वगैरह को तुरंत प्रभाव से बर्खास्त करें और भाई उसका रिजाइन वगैरह करके और सीबीआई जांच करवा के और उसको अंदर करें। और भी जो दोषी होते हैं इसमें, जो भी दोषी आते हैं, क्योंकि ये कोई लांछन नहीं है, दोषारोपण नहीं है, ये तो लड़कियां साफ बताती हैं। वो लड़कियां हैं जो पब्लिकली अपनी बात नहीं बता सकती, अपनी सीनियर जो बहन है उसको उन्हें सारी बातें बता दी और ये हमारी सारी सच्ची बात है। तो इन लड़कियों के साथ इतना दुराचार हुआ है तो हम तो ये सरकार से प्रार्थना करते हैं भी इतना जुर्म तो हमने कभी किसी सरकार में देखा ही नहीं। अंग्रेजों के राज में, मुगलों के राज में भी ऐसा मतलब महिलाओं को इतना तो नहीं होता था। तो हम सरकार से प्रार्थना भी करते हैं, ये आग्रह करते हैं कि भी इसको तुरंत प्रभाव से इसको फेडरेशन को ही ख़त्म कर रद्द करो और सीबीआई जांच करवा के और दोषियों को कड़े से कड़ी सजा दो ताकि बेटी पढ़ें, खेलें, आगे बढ़ें। और अगर इसी तरह होया तो हम तो वही मतलब अनपढ़ के अनपढ़ के आगे बच्चियों को तो हम फिर नहीं भेज सकेंगे, क्योंकि हमारा मान सम्मान तो ख़त्म हो जाएगा।
अच्छा, जब लड़कियों को आपने देखा होगा कि देसी दंगल में वो जा रही हैं, उनके नाम के जयकारे भी लग रहे हैं, वो प्राउड की फीलिंग अलग ही हुई होगी।
बहुत बहुत ही इतनी होती थी, बल्कि अगर सही मायने में देखे जाए ना तो हरियाणा में तो लड़कियों को खेल हमारे दादरी जिले से शुरू हुए। एक लड़की, ऐसी ऐसी लड़कियां बचपन में तो लड़कों के साथ भी कुश्ती करती लड़की, तो।
बड़ा अच्छा प्राउड फील होता था। दूसरी जगह बताते थे हमारा छोरी आज न्यू जीत के आई है, हमारा छोरी आज न्यू जीत के आई है। और सरकार ने ऐसे नुमाइंदे बैठा दिए हैं जो मानव रूपी मतलब दानव बैठा दिए, जो लड़कियों के साथ इतना अनाचार करते हैं। तो हमें इस बात का बड़ा दुख है और हम दुख भरे शब्दों से सरकार से विनम्र प्रार्थना करते हैं कि इनको फटाफट इसको फेडरेशन को तो रद्द करो और उन सीबीआई जांच करवा के उन पर पूरी कार्रवाई की जाए, ताकि आगे अभिभावक अपने बच्चों को, लड़कियों को अच्छे खिला सकें, अच्छे पढ़ा सकें।
आ, सर, जैसे कि इस तरह के आरोप जब लगते हैं, जो देहात की बच्चियां किसी भी अखाड़े में प्रैक्टिस कर रही हैं, अभिभावक के तौर पर आप ये मानते हैं कि जो आगामी कुश्ती के जो खिलाड़ी होंगे उनका भविष्य भी जो है वो अधर में ही लटक जाएगा, या कुश्ती जो है वो यहीं पर स्टॉप कर देनी चाहिए लड़कियों की?
देखो, आज जैसे जो हमारे सम्मानित इन खिलाड़ियों के साथ दुर्व्यवहार हुआ है और आज ये बड़ी विडंबना की बात है, आज ये जंतर मंतर जो भारत का प्रमुख स्थान है और जिन खिलाड़ियों ने भारत देश का नाम पूरे संसार में तिरंगा लहराया, आज उनके साथ ऐसा दुर्व्यवहार हो रहा है, एक अध्यक्ष ने किया है। तो सबसे पहली बात तो मतलब जब ओलंपिक के इतने बड़े लेवल पे खिलाड़ी ये बात कह रहे हैं तो सरकार जैसे कह रही है हम बातचीत कर रहे हैं, बातचीत करने वाली तो कोई बात ही नहीं है। जब इन्होंने पूरे संसार में देश का नाम रोशन किया और एक समाज के अंदर जैसे आज हमारी बहन vinesh phogat है, हैं, साक्षी मलिक जी हैं, बजरंग पुनिया जी हैं, हमारे समाज के अंदर कोई भी बहन बेटी अपनी बात को ऐसे सरेआम नहीं कहती है कभी भी। पूरे घर की, पूरे गांव की, पूरे समाज की जब एक बात सर से वो पानी ऊपर चला जाता है ना, जब उस बात को आज ये यहाँ लेके आए हैं सारे इस भारत देश के आगे, तो हम तो यही कहना चाहते हैं कि भाई सरकार ने भी जल्द से जल्द जो ऐसे आदमी बैठे हैं या इस कुश्ती फेडरेशन को भंग कर देना चाहिए और इन खिलाड़ियों के अनुरूप जो ये मांग कर रहे हैं, उनके अनुरूप ही आप इनकी मांगों को मानो और उसके ऊपर जो ऐसे दुर्व्यवहार किया है उसने हमारे खिलाड़ियों के साथ, उसके ऊपर एफ आई आर भी दर्ज होनी चाहिए और उसको जेल के अंदर जाना चाहिए।